आपने इसको इसमें mix करने, यह गिर गया तो फिर आप इसको दुबारा से उकठा करके उठाए नहीं सकते हैं, वो तैयाद से आपने इसको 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 इसमाल करने हैं, छीक हो गया, इन पेजिस के अंदर ये थोड़ा सा चान्दी का वरक है, इसको आपने ऐलोवेरा के आप यह दो चीजों को बहुत अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है तब तक मैं इसको mix करोंगी जब तक में छोटी से request आप दोस्तों से करती चलों के जिस तरह से आप मेरे बहुत अच्छे friends है आप लोगों मौने बहुत ज़ाधो सूपोर्ट की अ तो उसी तरह से मेरी एक फ्रैंड का चैनल है है एक्सलैंड जिसका लिंक मैं वीडियो के अंदर आप लोगों को दे दिया है और आप वीडियो के एंड पे देख सकते हैं वहाँ पे अप्लोड आने वाली बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो को आप लोग इंज्वाइब भी करेंगे और प्लीज आप उस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वहाँ पे कमेंट्स भी करिए तो मुझे रिपोर्ट मिल जाएगे ठीक हो गया अब दो चीजों को मिट्स कर लेने के बाद जो हमारा थर्ड इंग्रीडियंट है वो है रोज वाटर अम इसमें एक चम्मच जो है वो गुलाब का अरग मिलाएंगे ठीक हो गया तीन चीज़ें बहुत द्यान से आप इसको देखते रहें कोई इसको बनाना रॉकेट फाइंस नहीं है आप जब इतना च्छा क्लो सिरम बना लेंगे 15-20 दिन चलेगा और आप इसका रिजर्ट आपको इसी वीडियो के अंदर इंस्टेंट दिखाएंगे इसमें में गुलाब का रख शामिल करूंगी वन बावन चीज़ों को एड़ करें और साथ में मिक्स करते रहें ताक कि एक चीज़ें यक्जा भी असानी से हो जाएं और आपका बहुत ही जबर्दस्ट लो सिरम जाएं वो त्यार हो जाएं आप इसको एक दफाप करेंगे इसको बहुत ही प्यारा रिज़र्ट है चांदी के और आप खाने के लिए भी इस्तमाल किया जाते हैं और इसके और बे कितने पुवाइदा किसी वीडियो में आप लों के साथ लाज़मी शेयर करूंगी वैट अब भी आप यहीं भी इसका रिज़र्ट देख ले आप भी अपनी ब्यूटी प्रॉडक्ट्स में इसको लाज़मी इस्तमाल किया करें आप ती स्पून हम इसमें मिलाएंगे क्लिस्ट्रिम अब इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और साथ मैं आप लोग को रिमाइंड करवाती चलों कि जो दोस्त पहली दफा मेर वीडियो को देखते हैं वो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताके वीडियो खतम होते ही आप लोग इसको भूल नहीं जाएर यहां पे अप्लोड हैने वाली ऐसी जबर दोस्त और इंस्टेंट रिजर्ट वाली रेमिडियस को इंजोई कर सकें एक्सलेंट के जो चैनल का लिंक में आप लोग के साथ शेर किया उसे आप वीडियो के लास्ट पे देख सकते हैं लास्ट में हमारे बास जो नेक्स्ट है वो है पंप की नॉयल यानि कदू का देख यह भी आपको पंसास से असानी के साथ उन्जाएगा इससे यह होगा कि आपके चेहरे पर किसी भी किसम के दाख दब हैं एवन एक्नी मार्ग्स हैं या पिंपल्स वगारा के स्कार्ज आप वो भी इससे खतम हो जाएंगे यूँके हम इस ग्लो सिरम में ही सारी क्वालेटीज रखना चाहते हैं जिससे किसी भी तरह की स्किन प्रॉड्रम हो इससे ग्लो सिरम से जो है वो कवर हो जाएंगे ठीक हो गया अब इसमें हम आदा टीस्पून जो है वो कदू का तेल मिलाएंगे ये भी आपको पंसार से ये किसी भी जनल स्टोर से असानी के साथ माट पे मिल जाएगा ठीक हो क्या अब इसको भी उच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब आप देखते रहेंगे कि जैसे जैसे हम इसमें बाकी चीज़े आइट करेंगे ग्लू सिरम बहुत प्यारा सा इसमें ग्लू भी आज़ा आरा ये मिक्स की असानी से हो जाएगा और सबसे अची चीज़ यह ऑईली स्कीन वाले भी इसको इसको इसमाल कर सकते हैं नेक्स्ट इसमें हम मिलाएंगे नार्गिल का देल कोकोनाट आयल ये भी हमने half teaspoon लेना है इसको oily skin मेले देखे करो के इसमाल करें क्योंकि आप मौसम बदल गया है तो ये बहुत अच्छा result आपको देगा कोई tension की बात नहीं है तो आप इसको हर तरह की skin के लिए best step wise भी इसको इसमाल करें तो इंशाला ताला दो दिन में इसके results आपको हैरान कर देगे ठीक हो गया अब इन तमाम चीज़ों को mix कर लिया हमने और सबसे last में हम इसमें मिलाएंगे जो के बहुत ही strong ingredient है हमारा जतून का तेल olive oil half teaspoon हम इसमें olive oil मिलाएंगे ठीक हो गया अब तमाम चीज़ों को मिलाने के बाद जो optional जीज़ है वो है vitamin E का capsule या vitamin A का capsule वो optional है आप ना भी इसको शामिल करना चाहें तो ना करें उससे आपके glow serum पे मतलब नुकसान कुछ नहीं होगा तो इस glow serum के लगाने के आदे कंटे के बाद या 20 मिनेट के बाद ही आपकी skin पर आप देखेंगे किसी भी किसंद का oil या चिपचिपा बन नहीं होगा and that's it आपका ये glow serum बन के त्यार है ये बहुत strong है आप देखेगा कि सिरफ एक तो इंग्रीडेंट जो हमने इसको अगर आप रैगुलोर इस्तेमाल करेंगे तो आपके skin के उपर जो डार्क स्पोर्ट्स हैं आपके अंडर आइस जो हलके पड़ जाते हैं तो आँखों के क्रीब भी लगाएं तो आप पूरे चेरे पर रहसानी से लगाएं आँखों के उपर भी लगा सकते हैं तो आप देखेए ज़ा कि इसका रिजल्ट बहुत ही जबर्दस्त होगा फिर फो जब आपको इसको अप्लाई करने का तरीक अप्टा देते हैं आपने इसको फोड़ा सा क्लो सिरम लेकर अप्लाई करने रात की टायम बिल्कुल इतना सा अपने चेरे पर लगाएं और इसको इस तरह से मसाज करना हलके हाथ से मसाज के लिए बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं आपने, इससे चिप-चिपा पन नहीं होगा तकरीबन एक मिनट का मसाज करने के बाद आप इसको छोड़ने यहां में आपको तीन घंटे छोड़ देने के बाद रिजर्ट इसका दिखाऊंगी सिर्फ आप लोग को शोड़ने के लिए में इसको तीन घंटे लगा के रखा है और तीन घंटे के बाद आप इसका रिजर्ट डेख सकते हैं इस दरान में आपने वाश नहीं करना, आपको तीशों वगारा से साफ भी नहीं करना बहुत ज़्यादा ओयल भी नहीं है हाथ के उपर और तीन घंटे के बाद का रिजर्ट आपको नजर आ रहा है अगर आप इसको और नाइट लगाराने देंगे तो आपको इससे भी ज़्यादा बेस्ट रिजर्ट देंगा इतनी मैना से वीडियो बनाई है एक लाइक तो बनता है न और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुवारा कैसे ढूंडेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पर सेगे